अय्याम मुहर्रम में शाम गरीबा के दिन ये नोहा पूरी दुनिया की मजालिस में पढ़ा जाता है तकरीबन कि घबराएगी ज़ैनब। और ये जानकर हैरत होगी कि इसके लिखने वाले छन्नू लाल दिलगीर एक अहले हुनूद शायर थे, और लेकिन जिस अकीदत से उन्होंने ये नोहा लिखा, आ, उन उस इस नोहे ने इनको उम्र जावेदा बख्श दी है। और सिर्फ छन्नू लाल दिलगीर ही नहीं, ये सिलसिला बहुत पुराना है और जुनूब से शुरू हुआ था, जुनूबी हिंदुस्तान से। जो पहला शायर था रामा राव, जिसका तखल्लुस शिवा था, सोलहवीं सदी से ये सिलसिला शुरू होता है। उसने रोज़ातुश-शुहदा का दक्कनी ज़ुबान में तर्जुमा किया था। हम आगे आते हैं तो बहुत सारी लंबी फहरिस्त है जुनूबी हिंदुस्तान की। फिर अवध में आते हैं, शुमाली हिंदुस्तान में तो ये और परवान चढ़ा। अवध नवाबीन के ज़माने में बहुत से शायर गुज़रे हैं और इस टॉपिक पर काफ़ी लोगों ने तहक़ीक़ भी की है। ख़ास तौर से मैं इरफान तुराबी, डॉक्टर तकी आब्दी और कालीदास रज़ा गुप्ता का नाम लेना चाहती हूँ, जिन्होंने ये काम किया है। कम से कम साढ़े चार सौ अहले हुनूद शायरों का कलाम तो मेरे पास भी है, जिसमें नोहे और मरसिए हैं, और उन्होंने अपनी अकीदत का पूरी तरह इजहार किया है। और ये हमारी गंगा जमनी तहज़ीब, जिसे हम साझी संस्कृति भी कहते हैं, उसकी बहुत खूबसूरत मिसाल है। रसाई शायरी के अलावा ताज़ियादारी, जिस मतलब जो ताज़िए के जो जुलूस होते हैं, उसमें झांसी की रानी, होलकर महारानी अहल्या बाई का ताज़िया, ग्वालियर में सिंधिया घराने का ताज़िया, ये रिवायत बहुत ही मज़बूत है। आप किसी भी शहर में चले जाइए तो जब ताज़ियों के जुलूस निकलते हैं तो उसमें खाली मुसलमान शामिल नहीं होते हैं, उसमें बड़ी अकीदत के साथ वो हिंदू भी शामिल होते हैं जो तिलकधारी होते हैं, जो अपने अपने तरीक़े से पूजा अर्चना करते हैं, लेकिन अपनी अकीदत का इजहार भी करते हैं।